नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for public service commission में। आरआरबी रेलवे के द्वारा एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है। अभी कुछ देर पहले, पाँच या दस मिनट पहले ये ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है आरआरबी रेलवे के द्वारा, और ये नोटिफिकेशन नोटिस जारी किया गया है सी एन नंबर पाँच स्लैश दो हज़ार चौबीस, यानी कि अभी आरआरबी railway ntpc की नोटिफिकेशन निकाली गई थी, ग्रेजुएशन लेवल की पोस्ट निकाली गई थी, उसी के रिगार्डिंग ये ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है, जिसमें बताया गया है अब इसकी जो है लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी गई है और जो है वैकेंसी को भी रिवाइज कर दिया गया है, यानी कि कुछ वैकेंसियों में जो है इंक्रीज यानी कि वैकेंसी में बढ़ोतरी कर दिया गया है। ये किस कैटेगरी के लिए रखी गई है पहले ही मैं बता देता हूँ। कैटेगरी जो पी डब्ल्यू बी डी होती है उस कैटेगरी के रिगार्डिंग ये नोटिस जारी किया गया है। जो वैकेंसी रिलीज़ की गई है, मतलब रिवाइज की गई है, वैकेंसी बढ़ाई गई है, वो सिर्फ P P W B D category की जो बच्चे होते हैं उनके लिए वैकेंसी बढ़ाई गई है और उन्हीं की लास्ट डेट में जो है इजाफा किया गया है। बट घबराने की कोई बात नहीं है, जो नॉर्मल कैटेगरी है, general O B C E W S category, उनकी भी वैकेंसी का नोटिफिकेशन आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा, वैकेंसी इंक्रीजिंग का। तो आप अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें, लगातार तैयारी करते रहें। इस नोटिफिकेशन के ऊपर हम चलते हैं, देखते हैं क्या कुछ इसके अंदर बताया गया है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे देख लेना, कोरिगम टू के अंदर बताया गया सी एन नंबर है पाँच स्लैश दो हज़ार चौबीस और revised of vacancy C N पाँच स्लैश दो हज़ार चौबीस non technical popular category graduation level की ये पोस्ट निकाली गई थी। अब वैकेंसी है उसकी जो है कुछ वैकेंसियाँ बढ़ा दी गई है। यहाँ पे देख लेते हैं, recruitment for the various post non technical popular category graduate was published in C N number पाँच स्लैश दो हज़ार चौबीस वेबसाइट ऑफ आर आर बी तेरह सितंबर 2024 को ये नोटिफिकेशन आया था। Including of vacancy of P B P W B D, तो इसी कैटेगरी के लिए जो है वैकेंसियों को बढ़ाया गया है और जो लास्ट डेट बढ़ाई गई है सिर्फ इसी कैटेगरी के लिए ये रखा गया है और किसी भी कैटेगरी के लिए ये ऑफिशियल नोटिस नहीं रहने वाला। तो जो भी P W B D category के बच्चे हैं वही इस बच्चे इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। As per the statutory provision vacancy are published annexure B vacancy table of detail centralise employment notice C N number पाँच स्लैश दो दो हज़ार चौबीस रिवाइज इन टर्म पारा एक पॉइंट दस सी एन नंबर पाँच स्लैश दो हज़ार चौबीस। The last date of submission of application only for the P W B D candidate is extended by one week. The revise schedule for P W B D candidate equal to above forty percent disable only is and under. तो जो भी कैटेगरी के बच्चे पी डब्ल्यू बी डी के होते हैं, जो भी चालीस प्रतिशत से ज़्यादा डिजेबल पर्सन होते हैं, उनके लिए वैकेंसी इंक्रीज की गई है और उनकी एक जो सप्ताह है वो लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी गई है। तो चलिए आगे देख लेते हैं यहाँ पे क्या कुछ बताया गया है।
उसके बाद हम आगे चलते हैं तो यहाँ पे ये डेट देख लेना, यहाँ पे मेंशन किया गया है क्लोजिंग डेट जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन की 20 अक्टूबर जो है अब लास्ट डेट कर दी गई है। और डेट ऑफ फीस पेमेंट की बात करें तो यहाँ पे 21 अक्टूबर तक जो है आप अपनी फ़ीस पेमेंट कर पाएंगे। और डेट ऑफ मॉडिफिकेशन यहाँ पे 23 अक्टूबर तक जो है तीस अक्टूबर तेईस अक्टूबर से लेके 30 अक्टूबर तक जो है आप अपनी मॉडिफिकेशन फॉर्म के अंदर कर पाएंगे। पाँच दस दो हज़ार चौबीस अभी कुछ देर पहले ये नोटिस रिलीज़ किया गया है, तो काफ़ी लेटेस्ट नोटिस है, तो ये बच्चे आप ज़रूर से ज़रूर ध्यान देना ध्यान देना specially P B P B P W B D candidate वाले बच्चे। उसके बाद हम आगे आ जाते हैं तो ये वैकेंसी रिवाइज की गई है, थोड़ी सी वैकेंसी बढ़ाई गई है, तो यहाँ पे आप देख लेना ये पहले वाली वैकेंसी है और ये अब रिवाइज्ड वैकेंसी की गई है। आरआरबी अहमदाबाद की बात करें तो यहाँ पे देख लेना रिवाइज्ड वैकेंसी की यहाँ पे दी गई है पाँच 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 जीरो पाँच, तो ये वैकेंसी अब इस टाइप से हो गई है। अजमेर की बात करें तो यहाँ पे अजमेर का भी दिया गया है, अजमेर की अब ये रिवाइज्ड वैकेंसी यहाँ पे हो गई है तीन एक दो जीरो जीरो, तो ये पी डब्ल्यू बी डी जो कैंडिडेट हैं यहाँ पे अपनी वैकेंसी देख लेना। आरआरबी बेंगलुरु में जो है आपकी वैकेंसी अब रिवाइज्ड हो गई है। तो हम ग्रैंड टोटल देख लेते हैं यहाँ पे। ग्रैंड टोटल की बात करें क्योंकि सभी आरआरबी यहाँ पे बताने ज़्यादा वो नहीं है क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। फिर भी कोई अगर आपको डाउट लगता है किसी भी कैटेगरी में तो आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट करके। तो यहाँ पे देख लेना टोटल वैकेंसी की बात करें तो ग्रैंड टोटल की यहाँ पे बात करें RRB total total vacancy of all RRB, तो सभी आरआरबी के अंदर दो सौ चौंसठ वैकेंसी जो है अब हो गई है P B P W B D category के बच्चों के लिए। और यहाँ पे ग्रैंड टोटल की बात करें तो देख लेना बैकलॉग को मिलाकर 270 वैकेंसी यहाँ पे टोटल हो गई है पी डब्ल्यू बी डी जो कैटेगरी के बच्चे होते हैं, अब इनकी वैकेंसी को रिवाइज कर दिया गया है और इनकी लास्ट डेट भी एक्सटेंड कर दी गई है। तो ये पी डब्ल्यू बी डी जो कैटेगरी के बच्चे हैं वो इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिएगा, आपकी वैकेंसी बढ़ गई है, आप अपनी तैयारी अच्छे से करते रहे, लगातार तैयारी करते रहे। और जो नॉर्मल कैटेगरी के बच्चे हैं general E W C E W S O B C S C S T, तो आपकी भी वैकेंसी बढ़ेगी, don't worry, आप अपनी तैयारी करते रहे, लगातार तैयारी करते रहे। कोई भी आपका डाउट है, क्वेरी है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और साथ में RRB NTPC की कंप्लीट तैयारी अगर आप करना चाहते हैं, जीके जीएस में 40 में से 40 स्कोर करना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। बहुत जल्द जो है प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन बुकलेट है वो सीरीज स्टार्ट कर दी जाएगी। पीडीएफ पर काम चला हुआ है, पहले आपकी जो है पीवाईक्यू सीरीज को स्टार्ट किया जाएगा। पीवाईक्यू सीरीज को अभी बहुत जल्दी स्टार्ट कर दिया जाएगा, इसकी पीडीएफ पर काम चल रहा है। साथ में हम स्टैटिक जीके का भी पोर्शन रखेंगे यहाँ पे, तो स्टैटिक जीके प्लस जो है पीवाईक्यू सीरीज ये दोनों करवाया जाएगा। टारगेट रहेगा हमारा 40 में से 40। तो जीके जीएस का आपको कहीं से कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस हमारी पीडीएफ और हमारे जो वीडियो सीरीज स्टार्ट होंगे उनको आप अंत तक जरूर देख लीजिएगा, जब जब तक आपका टायर वन एग्जाम कंडक्ट नहीं हो जाता। डेफिनेटली जो है जी के जी एस की नैया आपकी पार हम लगवा देंगे। कोई भी आपका डाउट है, क्वेरी है, कोई भी आप सजेशन देना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और साथ में हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसको ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि सारे हमारे टेलीग्राम पर ही जो इनिशिएटिव है वो बताए जाते हैं, क्योंकि जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते हैं, सारे जो है हमारे टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो टेलीग्राम को ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।